प्रत्येक वर्ष 24 एकादशियां होती हैं, परंतु जब अधिक मास या मल मास आता है तब इनकी संख्या बढ़कर 26 हो जाती है। कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को रमा एकादशी कहते हैं। रमा एकादशी बड़े से बड़े पापों का नाश करने वाली एकादशी है। रमा एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। यह दीपावली के चार दिन पहले आती है। रमा एकादशी का नाम देवी लक्ष्मी के नाम से जाना जाता है और जो व्यक्ति रमा एकादशी का व्रत रखता है वह मोक्ष को प्राप्त होता है। रमा एकादशी व्रत कथा इस प्रकार से है। धर्मराज युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण से कहते हैं, हे भगवान, आप मुझे कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है और इसको करने से क्या फल प्राप्त होता है, कृपया विस्तार पूर्वक बताएं। भगवान श्री कृष्ण बोले, कार्तिक पक्ष कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम रमा एकादशी है। मैं इसकी कथा तुम्हें सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। प्राचीन काल में मुचुकुंद नाम का एक राजा था। राजा की इंद्र के साथ मित्रता थी और साथ ही यम, कुबेर, वरुण और विभीषण भी उसके मित्र थे। मुचुकुंद राजा बड़ा ही धर्मात्मा, विष्णु भक्त और न्यायप्रिय राजा था। उसकी एक कन्या थी जिसका नाम चंद्रभागा था। राजा की कन्या का विवाह चंद्रसेन के पुत्र शोभन के साथ हुआ। एक बार शोभन ससुराल आया। उन्हीं दिनों पुण्यदायिनी रमा एकादशी भी आने वाली थी। जब व्रत का दिन समीप आया तो चंद्रभागा के मन में यह विचार उत्पन्न हुआ, मेरे पति तो अत्यंत दुर्बल हैं और मेरे पिता की आज्ञा बहुत कठोर है। दशमी के दिन राजा ने अपने राज्य में ये घोषणा करवाई कि एकादशी को कोई भी भोजन नहीं करेगा। यह घोषणा सुनते ही शोभन को अत्यंत चिंता हुई और अपनी पत्नी से कहा, हे प्रिय, मैं भूख को सहन नहीं कर सकूंगा। अब हमें क्या करना चाहिए? ऐसा कोई उपाय बताओ जिससे मेरे प्राण बच सके, अन्यथा मेरे प्राण भूखे रहने से चले जाएंगे। चंद्रभागा कहने लगी, स्वामी, मेरे पिता के राज्य में एकादशी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता। हाथी, घोड़ा, ऊंट, बिल्ली, गौ आदि भी तृण, अन्न, जल आदि ग्रहण नहीं कर सकते। फिर मनुष्य की तो बात ही क्या करनी। यदि आप भोजन करना चाहते हैं तो दूसरे स्थान पर चले जाएं, क्योंकि यदि आप यहाँ रहेंगे तो आपको अवश्य ही व्रत करना पड़ेगा। ऐसा सुनकर शोभन ने कहा, मैं यह व्रत अवश्य रखूंगा, जो मेरे भाग्य में होगा वह देखा जाएगा। इस प्रकार से विचार करके शोभन ने व्रत रख लिया और वह भूख प्यास से अत्यंत पीड़ित हो गया।
जब सूर्य अस्त हो गया और रात्रि को जागरण करने का समय हुआ तो वैष्णवों को अत्यंत हर्ष देने वाला था, परंतु शोभन के लिए अत्यंत दुखदाई हुआ। प्रातःकाल होने पर शोभन के प्राण निकल गए और राजा ने सुगंधित काष्ठ से शोभन का अंतिम संस्कार करवाया। परंतु चंद्रभागा ने अपने पिता की आज्ञा से अपने शरीर को दग्ध नहीं किया और शोभन की अंत्येष्टि क्रिया के पश्चात अपने पिता के घर ही रहने लगी। रमा एकादशी के प्रभाव से शोभन को मंदराचल पर्वत पर धन धान्य से पूर्ण, शत्रुओं से रहित एक सुंदर देवपुर प्राप्त हुआ। अत्यंत सुंदर वैदुर्य मणि जड़ित स्वर्ण के खंभों पर निर्मित अनेक प्रकार के स्फटिक मणियों से सुशोभित भवन में बहुमूल्य वस्त्राभूषण तथा छत्र व चंवर से विभूषित गंधर्व और अप्सराओं से युक्त सिंहासन पर आरूढ़ ऐसा शोभायमान होता था जैसे दूसरा इंद्र विराजमान हो। एक समय मुचुकुंद नगर में रहने वाला एक ब्राह्मण जिसका नाम सोम शर्मा था, वह तीर्थ यात्रा करता करता उधर से जा निकला। उसने शोभन को पहचान लिया कि वह मुचुकुंद राजा का जमाई है। ब्राह्मण शोभन के पास गया तो शोभन ने भी उसे पहचान लिया और अपने आसन से उठकर ब्राह्मण के पास आए और ब्राह्मण से सकुशल पूछा। ब्राह्मण ने बताया कि राजा मुचुकुंद और उनकी पत्नी सकुशल है। नगर में सभी प्रकार से सब कुशल है, परंतु हे राजन, मुझे आश्चर्य हो रहा है, आपको इतना सुंदर नगर जो न कभी देखा न सुना कैसे प्राप्त हुआ? तब शोभन बोला, कार्तिक कृष्ण की रमा एकादशी का व्रत करने से मुझे यह नगर प्राप्त हुआ है, परंतु यह स्थिर नहीं है। यह स्थिर हो जाए ऐसा कोई उपाय बताए। तब ब्राह्मण ने कहा, हे राजन, यह स्थिर क्यों नहीं है और यह किस प्रकार स्थिर हो सकता है? आप मुझे बताएँ, मैं अवश्य ही वह उपाय करूँगा। तब शोभन ने कहा, मैंने इस व्रत को श्रद्धा रहित होकर करा, इसीलिए यह सब कुछ अस्थिर है। यदि आप मुचुकुंद की कन्या चंद्रभागा को यह सब वृत्तांत कहें तो यह स्थिर हो जाएगा। ऐसा सुनकर ब्राह्मण अपने नगर लौट आया और चंद्रभागा से यह सब वृत्तांत कहा। ब्राह्मण के वचन सुनकर चंद्रभागा बहुत प्रसन्न हुई और ब्राह्मण से कहने लगी, हे ब्राह्मण, यह सब आपने प्रत्यक्ष देखा है या फिर स्वप्न के बारे में बता रहे हैं? ब्राह्मण ने कहा, पुत्री, मैं तुम्हारे पति को प्रत्यक्ष देखा है और साथ ही जो किसी से विजय न हो, ऐसा देवताओं के नगर के समान उसका नगर भी देखा है। ब्राह्मण ने चंद्रभागा को यह भी बताया कि यह सब कुछ अस्थिर है चंद्रभागा कहने लगी, हे ब्राह्मण देव, मुझे वहां ले चलो, मुझे पतिदेव के दर्शन की लालसा है। मैं अपने किए हुए पुण्य से उस नगर को स्थिर बना दूंगी। आप ऐसा कार्य कीजिए जिससे हमारा सहयोग हो, क्योंकि वियोग को मिला देना ही महापुण्य होता है। ब्राह्मण ने यह सब सुनकर चंद्रभागा को अपने साथ लेकर मंदराचल पर्वत के समीप वामदेव ऋषि के आश्रम पर गए। एकादशी के व्रत के प्रभाव से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया और वह दिव्य गति को प्राप्त हुई। इसके बाद बड़ी प्रसन्नता के साथ अपने पति के निकट गई। जब शोभन ने अपनी पत्नी को आते देखा तो वह बहुत प्रसन्न हुआ और चंद्रभागा को अपने बाईं तरफ बैठाया। चंद्रभागा कहने लगी, हे प्राणनाथ, आप मेरे पुण्य को ग्रहण कीजिए। अपने पिता के घर जब से मैं आठ वर्ष की थी तब से विधि पूर्वक एकादशी का व्रत श्रद्धा पूर्वक करती आ रही हूँ। इस पुण्य के प्रताप से आपका यह नगर स्थिर हो जाएगा और प्रलय के अंत तक रहेगा। इस प्रकार चंद्रभागा दिव्य आभूषणों और वस्त्रों से सुसज्जित होकर अपने पति के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी। भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, यह था रमा एकादशी का महात्म्य। जो मनुष्य रमा एकादशी का व्रत करता है वह ब्रह्म हत्या आदि पाप सारे नष्ट हो जाते हैं। कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों एकादशी एक समान हैं, इनमें कोई भी अंतर नहीं, दोनों ही समान फल प्रदान करती हैं। जो मनुष्य इस कथा को पढ़ते अथवा सुनते हैं वह समस्त पापों से छूटकर विष्णु लोक को प्राप्त होते हैं। पद्म पुराण के अनुसार रमा एकादशी व्रत कामधेनु और चिंतामणि फल के समान होता है। रमा एकादशी की व्रत कथा इस प्रकार है। प्रातः सूर्योदय उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें, मांसाहारी और नशे की वस्तुओं का उपयोग बिल्कुल भी ना करें, भगवान विष्णु के अवतार केशव की पूजा करें, भगवान श्री कृष्ण की पंचामृत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य एवं मौसम के फलों से पूजा करें। श्री कृष्ण मंत्रों का जाप करके के साथ गीता का पाठ भी करें। व्रत में एक समय फलाहार करें और अपना समय ज्यादा से ज्यादा प्रभु सिमरन में लगाएं। व्रत में तुलसी का पूजन करें, तुलसी की परिक्रमा करें। ऐसा करने से मनोकामनाएं सहज पूरी हो जाती हैं। रात्रि में चंद्रोदय के पश्चात दीपदान करें। रात्रि में जागरण करें। अगले दिन प्रातःकाल उठकर जूते, छाते और वस्त्र का दान करें। जो भक्त श्रद्धा के साथ और पूरे विधि विधान के साथ व्रत करता है, भगवान उसकी हर मनोकामना पूर्ण करते हैं और उसे पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इसी तरह की अन्य व्रत कथाएं, उपाय जानने के लिए हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।